चीन में सच बोलने पर पाबंदी है। वहां की सत्ता का प्रोपेगेंडा ही चीन का सच है और चीन की तमाम जनता उसी को सच मानकर आगे बढ़ती है। अगर दुनिया में कहीं भी कोई व्यक्ति चीन की सत्ताधारी पार्टी के खिलाफ सच बोलने की जरूरत करता है तो चीन उसको दबाने की, छिपाने की हर संभव कोशिश करता है। हम जानते हैं कि कैसे दुनिया के अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों पर, मीडिया संस्थानों पर चीन का किस कदर प्रभाव है और कैसे सोशल मीडिया हो या फिर मेन स्ट्रीम मीडिया, हर स्तर पर चीन की सत्ता के खिलाफ सच को दबाने की हर संभव कोशिश की जाती है। लेकिन अगर गलती से यह सच बोलने वाला चीन के अंदर ही है तो निश्चित है कि यह उसका आखिरी बयान साबित होगा, जिंदगी का आखिरी बयान। हमेशा वो शख्स गायब हो जाता है और दुनिया कभी उसका चेहरा नहीं देख पाती। हाल के दिनों में आपने बहुत सारे उदाहरण देखे होंगे। कोविड 19 के सच को उजागर करने वाले डॉक्टर का उदाहरण है। हाल ही में हमने देखा कि कैसे अलीबाबा डॉट कॉम के संस्थापक और दुनिया के सबसे बड़े बिजनेसमैन में एक जैक मा, वो भी किस तरीके से गायब हुए। इस तरह के ढेरों उदाहरण हैं। लेकिन वो कहते हैं ना कि इश्क, मुश्क और सच छिपाए नहीं छिपता, देर सबेर वो दुनिया के सामने आ ही जाता है। और एक ऐसा ही अनकंफर्टेबल सच, सनसनीखेज सच सामने आया है जिसने हाल के दिनों में चीन की नींदें उड़ा रखी हैं। दरअसल यह है एक सेक्स स्कैंडल का मामला जिसमें चीन की एक टेनिस स्टार फेंग शुई ने CCP यानी जो चीन की सत्ताधारी पार्टी है उसके एक बड़े नेता पर सेक्सुअल हैरेसमेंट का आरोप लगाया है। लेकिन आरोप लगाया उसके बाद चीन की ये अंतरराष्ट्रीय टेनिस स्टार हमेशा के लिए गायब हो गई। उसके बाद उसका चेहरा उसको कोई नहीं देख पाया। लेकिन यह सच भी आखिरकार दुनिया के सामने आ ही गया और आज पूरी दुनिया चीन से टेनिस स्टार फेंग शुई को वापस दुनिया के सामने लाने की लगातार दबाव बना रही है। और हालत इस कदर है कि एक नया आंदोलन चीन के खिलाफ शुरू हो चुका है, जिसको दबाने में चीन भी फिलहाल अब तक तो पूरी तरह से नाकामयाब रहा है। लेकिन पूरा मामला क्या है, इसको चीन किस तरह से दबाना चाहता है, इसको समझने की कोशिश करते हैं। फेंग शुई 35 वर्षीय अंतर्राष्ट्रीय टेनिस स्टार, कहा जाता है कि चीन के इतिहास में इतनी सफल, इतनी बड़ी टेनिस स्टार अब तक पैदा नहीं हुई। दुनिया में कोई अंतर्राष्ट्रीय बड़ा टूर्नामेंट नहीं है जिसमें फेंग शुई ने हिस्सा नहीं लिया हो और अपनी कामयाबी के झंडे ना गाड़े हो। दो सिंगल्स और 22 डबल्स की विजेता फेंग शुई ने एक ऐसा सनसनीखेज हंगामा खड़ा किया है कि चीन में चीनी सरकार की हालत पतली है। पूरी दुनिया चीन की सरकार को घेरने में लगी है। दरअसल 2 नवंबर को फेंग शुई ने एक बड़ा लंबा चौड़ा सिलसिलेवार तरीके से आरोप लगाते हुए एक पत्र लिखा वीबो पर। वीबो चीन की सबसे बड़ी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म वीबो पर उन्होंने चाइनीज भाषा में जो पत्र लिखा उसमें फेंग शुई ने चीन के former vice premier Zhang Gaoli पर कुछ सनसनीखेज आरोप लगाए। कैसे जांग गाओली ने फेंग शुई का सेक्सुअल उत्पीड़न किया और कैसे उसको साइडलाइन किया, इसका सिलसिलेवार तरीके से फेंग शुई ने इस कहानी को इसमें बताया। फेंग शुई के मुताबिक 2011 में जांग बाओली जब सीसी पार्टी के नेता थे, पावरफुल नेता थे, उस वक्त उसने फेंग शुई को अपने घर पर बुलाया, जहां पर जांग बाओली की पत्नी भी मौजूद थी। खाना खाया, खाने के बाद वो उसको अपने कमरे में ले गया और वहां पर उसके साथ सेक्स करने पर मजबूर किया। उसके बाद कई ऐसी घटनाओं का जिक्र फेंग शुई ने अपने पत्र में लिखा है, किया है। और उसके बाद उसने बताया कि कैसे जब चीन की सत्ताधारी पार्टी की CCP के पोलित ब्यूरो की स्टैंडिंग कमेटी में जांग बाओली सदस्य बने और फिर उसको फेंग शुई को उसने साइडलाइन, साइडलाइन कर दिया। 2012 में की यह घटना है। 2012 में जांग बाओली पॉलिट ब्यूरो की स्टैंडिंग कमेटी के सदस्य बने और 2013 में वाइस प्रीमियर। वाइस प्रीमियर दरअसल वाइस प्राइम मिनिस्टर के इक्विवेलेंट एक पद माना जाता है चीन में। चीन में प्राइम मिनिस्टर कोई पद नहीं है, वहां पर इसको प्रीमियर बोला जाता है। हालांकि तमाम शक्तियां प्रेसिडेंट के पास होती हैं, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी, कूटनीति में भी प्रीमियर एक अपना बड़ा रोल अदा करता है और सत्ता की, जो घरेलू सत्ता है उसको संभालने में भी प्रीमियर का एक बड़ा रोल होता है। इसी वाइस प्रीमियर के पद पर जांग बाओली 2013 में तैनात हुए। इस उसके बाद भी वो फेंग शुई को अपने पास बुलाते रहे और उसका सेक्सुअल उत्पीड़न करते रहे। हालांकि इस दौरान फेंग शुई ने यह भी लिखा कि उनके मन में, उनके दिल में जांग बाओली के लिए एक तरह की प्रेम पैदा हो गया था, जिसका इजहार उन्होंने कई बार किया, लेकिन जांग गाओली ने हमेशा उसको नजरअंदाज किया और साइडलाइन किया। यानी एक तरीके से अंततः लगातार सालों तक जांग गाओली ने फेंग शुई का सेक्सुअल उत्पीड़न किया और उसकी भावनाओं की कभी कद्र नहीं की। 2017 में फिर से जब वो वाइस प्रीमियर थे तब भी सेक्सुअल उत्पीड़न फेंग शुई का जांग गाओली ने किया। इन्हीं तमाम बातों का जिक्र फेंग शुई ने अपने इस पत्र में किया जो कि उसने वीबो पर डाला था। जैसे ही यह पत्र डाला, निश्चित तौर पर जो तय था वायरल हुआ लेकिन कुछ ही घंटों में जब पता चला सत्ताधारी पार्टी को कि जांग गाओली पर यह आरोप लगे हैं, तो तुरंत ही CCP ने, चीन की सत्ता ने उसको दबाने की कोशिश की। हालांकि जांग गाओली 2018 में ही रिटायर हो चुके थे, उनको पद से हटा दिया गया था, लेकिन अभी भी वो वहां की सत्ताधारी पार्टियों के बेहद करीब माने जाते हैं। मतलब जो मौजूदा प्रीमियर है ले केंगी, ले केकियांग, उसके बेहद करीब है। इसके अलावा जो दो हजार उन्नीस सौ तिरानवे से 2003 के बाद जियांग जेमिन जो प्रेसिडेंट हैं और जो आज भी अच्छा खासा रसूख रखते हैं चीन में, उसके भी बेहद करीब हैं जियांग गाओली। तो अपने तमाम संबंधों का फायदा उठाते हुए जांग गाओली ने इस खबर को दबाने की तुरंत शुरुआत कर दी और यह पत्र वीबो से तुरंत गायब हो गया। न सिर्फ यह पत्र गायब हुआ, बल्कि इस पत्र से जुड़ी हुई हर एक डिस्कशन को, हर एक शब्दावली को, हर एक सर्च को चीन में बैन कर दिया गया। यहां तक हुआ कि चीन में टेनिस शब्द को भी बैन कर दिया गया, यानी अगर चीन में कोई व्यक्ति टेनिस शब्द को सर्च करता है तो उस पर भी पाबंदी लगाई, लगा दी गई थी। लेकिन धीरे-धीरे सच चीन से बाहर आ ही गया और अब नतीजा यह है कि पूरी दुनिया के जितने भी जाने माने नाम हैं स्पोर्ट्स की दुनिया में, वो लगातार चीन पर दबाव बना रहे हैं, बयानात जारी कर रहे हैं कि आखिरकार फेंग शुई कहां गायब हुई। न सिर्फ चीन ने सोशल मीडिया सर्च को बैन किया था, बल्कि चीन ने फेंग शुई को भी अपने कब्जे में ले लिया और उसको कहीं नजरबंद कर दिया। उसके बाद हमने देखा कि टेनिस जाने माने टेनिस स्टार सेरेना विलियम्स ने, नाओमी ओसाका ने और विमेन टेनिस एसोसिएशन ने भी ऑफिशियली बयान जारी किए कि फेंग शुई को रिहा किया जाए, उसको दुनिया के सामने लाया जाए। न सिर्फ टेनिस से जुड़े सुपरस्टार, बल्कि अलग-अलग स्पोर्ट्स के सुपरस्टार्स ने अब चीन के खिलाफ बयान देना शुरू कर दिया है। धीरे-धीरे इस फेंग शुई के को ढूंढने के इस शुरुआत ने एक आंदोलन का रूप ले लिया है। अब पूरी दुनिया में फेंग शुई को ढूंढने का एक तरह से आ, सोशल मीडिया कैंपेन चल रहे हैं। अब चीन इसको दबाने की हर संभव, चीन हालांकि फंस चुका है, वहां की सत्ताधारी पार्टियां फंस चुकी हैं, लेकिन अभी भी इसको दबाने की हर संभव कोशिश है। मसलन कोई भी अंतर्राष्ट्रीय मीडिया संस्थान इस खबर को चलाता है तो उसको चीन में बैन कर दिया जाता है। हाल ही में हमने देखा कि सीएनएन ने जब भी इस तरह की फेंगशुई की, की गायब होने की खबर को चलाया, उसको उसी वक्त सीएनएन पर वहां पर कलर बार आना शुरू हो जाता था। यानी कोई भी खबर अंतर्राष्ट्रीय संस्थान अगर चलाता है तो चीन में कम से कम वो उस खबर को नहीं देख पाएगा। ये हालत है। हालत ये हुआ कि चीन में जो विंटर ओलंपिक्स होने हैं उसको कैंसिल करने की भी शुरुआत हो चुकी है, उसकी मांग उठने लगी है। और नतीजतन ये देखा कि हमने जो इंडियन ओलंपिक कमेटी है, अंतर, आ, जो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी है, इंडियन नहीं इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, उसके थॉमस बाक, उसको भी आखिरकार सामने आना पड़ा और उसने चीन के जो आ, स्पोर्ट्स अथॉरिटी है उनसे बात की और यह हुआ कि आ, जो फेंगशुई है आखिरकार उससे ऑनलाइन एक बार बात कराई। कहा जाता है कि थॉमस बाक ने ऑनलाइन थॉमस बाक से बात की है करीब आधा घंटा और तब जाकर एक तरह की तसल्ली मिली। लेकिन क्या यह भी फेंगशुई को दबाव के चलते कराया जाए, क्या वो आ, खुद से बाहर आ सकती हैं, वो रिहा है, इस बात की पुष्टि अभी तक नहीं हो पाई है। थॉमस बाक ने आधा घंटा फेंगशुई से बात की है ऑनलाइन, इस तरह की खबरें सामने जरूर आई हैं, लेकिन अभी भी फेंगशुई कहां है, क्या वो अपनी मर्जी से कहीं भी आ या जा सकती हैं, इस बात की पुष्टि अभी तक नहीं हो पाई है। जाहिर है चीन की जो एक तरह की चीन की जो सत्ताधारी पार्टी की जो आदत है कि अक्सर इस तरह के सच को दबाने की हमेशा कोशिश करते हैं और हमेशा वो सफल रहते हैं, किसी तरह के कोई सवाल नहीं उठते हैं। लेकिन इस बार चूंकि मामला एक महिला अंतर्राष्ट्रीय स्टार का था और चूंकि उसके एक पर्सनल संबंध दुनिया के अंतर दुनिया के अलग अलग अंतर्राष्ट्रीय सुपरस्टार से थे, तो ये आउट ऑफ प्रोपोर्शन ये मामला इतना बड़ा हो गया जो कि चीन के गले की हड्डी बन चुका है। अब उनको ना तो उगलते बन रहा है ना ही उनको निगलते बन रहा है। अब हालत यह है कि जो सत्ताधारी पार्टी है उनके खिलाफ भी एक आंदोलन चीन में भी और चीन के बाहर भी धीरे धीरे खड़ा होने लगा है कि किस तरीके से ना सिर्फ ये जियांग बाओली को लेकर मसला है, बल्कि इससे पहले भी चीन के अलग अलग सत्ताधारी पार्टी के नेताओं के खिलाफ आरोप लगते रहे हैं, लेकिन इसको उसी तरह दबाने की कोशिश होती रही है। एक बार फिर से वो तमाम बयानात सरफेस पर आने लगे हैं और फिर से जो CCP है उसके काले कारनामों के चिट्ठे खोलने लगे हैं। ये है चीन का सच। फेंगशुई देखा जाए तो एक मामूली सी महिला, चीन की नजर में सत्ताधारी पार्टी के सामने तो एक मामूली ही महिला है, लेकिन उसको किस तरीके से दबाने की अपनी सत्ताधारी पार्टी के नेताओं से जुड़े, सत्ताधारी पार्टी के साथ जुड़े एक नेता की इज्जत बचाने के नाम पर जो कारनामा चीन ने किया है, अब वो एक आंदोलन का रूप ले चुका है। आगे चीन इसको किस तरीके से संभालने की कोशिश करता है, कैसे किस तरीके से डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश करता है, आगे के देखिए, हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे। नमस्कार।